आइए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग सीखते हैं कि जो आपका एग्जाम में पत्र लिखने के लिए आता है उसको लिखने का सही तरीका क्या है, ठीक है। तो देखिए, एग्जाम में जब भी आपका पत्र लिखने के लिए आएगा तो दो प्रकार का आएगा, ठीक है। पत्र के प्रकार, पहला आपका औपचारिक रूप का आएगा, ठीक है, औपचारिक पत्र लिखने के लिए आएगा, और अथवा में आपका अनौपचारिक पत्र लिखे लिखने के लिए आएगा, ठीक है। तो औपचारिक और अनौपचारिक होता क्या है ये चीज़ सबसे पहले समझ लेते हैं, ठीक है। देखिए, औपचारिक पत्र का मतलब होता है कि किसी ऑफिशियल काम के लिए जो पत्र लिखा जाता है वो आपका औपचारिक होता है। और ऑफिशियल का मतलब जैसे मान लेते हैं कि आपको अगर आपके कॉलेज में पत्र लिखना है, ठीक है, मान लेते हैं शुल्क माफ़ी के लिए आपको अगर प्रधानाचार्य जी को पत्र लिखना है तो ये आपका एक ऑफिशियल पत्र हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें आपको औपचारिक पत्र लिखना होगा, ठीक। और या फिर मान लेते हैं आपके गांव का सड़क को बनवाना है, ठीक है, तब आपको अगर पत्र लिखना है किसी को तो ये भी आपका ऑफिशियल हो जाएगा, ठीक है। तो ये भी आपका औपचारिक पत्र के रूप में आएगा। और मान लेते हैं किसी कंपनी में अगर आपको जॉब के लिए या फिर किसी भी काम के लिए पत्र लिखना है तो ये भी आपका औपचारिक पत्र के अंतर्गत आएगा, ठीक है। और उसके बाद से रही बात अनौपचारिक का, तो देखिए अनौपचारिक का मतलब होता है, मान लेते हैं कि अगर आपको अपने दोस्त को पत्र लिखना है तो ये आपका अनौपचारिक हो जाएगा, ठीक है। आप कहीं दूर पढ़ रहे हैं और आपको घर पे पत्र लिखना है अपने पिताजी को, तो ये आपका अनौपचारिक पत्र के अंतर्गत ही आता है, ठीक है। किसी शादी विवाह फंक्शन के लिए अगर आपको दोस्त को बुलाना है, ठीक है, तो उसके लिए पत्र लिख रहे हैं तो ये आपका अनौपचारिक रूप का पत्र का होता है, ठीक है। तो ये चीज़ क्लियर हो गया। अब औपचारिक और अनौपचारिक ये लिखते कैसे हैं, ठीक है, थोड़ा थोड़ा ये अंतर होता है, तो वो चीज़ हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो चलिए देखिए, यहाँ पर हमने एक पत्र ले लिया, ठीक है, जिसमें हमें क्या करना है कि शुल्क माफ़ी हेतु प्रधानाचार्य जी को एक पत्र लिखना है, ठीक है। तो ये वाला क्या है, ये प्रधानाचार्य जी को लिखना है, मतलब ऑफिशियल है, ठीक। ऑफिशियल का मतलब कि औपचारिक पत्र है, ठीक है। तो आइए देखते हैं कि औपचारिक पत्र लिखते कैसे है, ठीक है। देखिए, अब जरूरी नहीं है कि यही वाला सेम टू सेम एकदम से कॉपी करके आपके एग्जाम में आ जाए, ठीक है, कुछ भी आ सकता है, ठीक। तो बस आपको ध्यान में क्या रखना है कि ये वाला जो ऑफिशियल लेटर है, ठीक है, जो आपका औपचारिक पत्र है, इसको लिखते कैसे हैं, ठीक है, लिखने का जो तरीका है वो आप हमेशा याद रखिएगा, ठीक है। और बाकी सब जो उसमें चीज़ें हैं उसको आप बदल करके लिख देंगे, कोनो दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। जो भी कॉपी आपका चेक करेगा वो यही चेक करता है कि लिखा कैसे गया है, ठीक है, औपचारिक पत्र को लिखा कैसे गया है, वही ये चीज़ इसमें चेक किया जाता है। तो देखिए इसको कैसे, सबसे पहले जब शुरू करना है तो पहले ही लाइन में आपको लिखना है सेवा में, सेवा में, ठीक है। ये पहला लाइन आपका कंप्लीट हो गया। उसके बाद से प्रधानाचार्य जी को लिखा जा रहा है, तो यहाँ पर लिखेंगे एकदम से रिस्पेक्ट के साथ में श्री मान प्रधानाचार्य प्रधानाचार्य महोदय, ये आपका इसका पहला लाइन कंप्लीट हो गया, ठीक है। उसके बाद से दूसरे लाइन में आपको कॉलेज का नाम लिखना है, ठीक है। तो हम यहाँ पर लिख दें, कुछ भी लिख सकते हैं, तो यहाँ पर हम सर्वोदय इंटर कॉलेज, ठीक है। अब ये कहाँ पर है तो उसके लिए हम तीसरा लाइन यूज करेंगे, ठीक है। जैसे किसी किसी कॉलेज का नाम बड़ा होता है, ठीक है, तो कोई बात नहीं, इस पूरे लाइन का यूज कर लीजिए, ठीक है। अब ऐसा नहीं कि इस लाइन में पहुँच जाए, इस लाइन का पूरा यूज कर लें, उसके बाद से थर्ड लाइन में अब आपको एड्रेस डालना है, ठीक है। तो यहाँ पर सिंपल हम लिख देते हैं बहराइच, बहराइच, उसके बाद स्टेट का नाम डालना चाहें तो डाल सकते हैं उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश, ये, ठीक है। इतना कंप्लीट हो गया। उसके बाद से आपको अगला काम करना है कि किस चीज़ के बारे में आप लिख रहे हैं, ठीक है, वो चीज़। तो यहाँ पर हम डाल देंगे विषय, विषय, ठीक है। विषय में बस छोटा सा आपको काम करना है, इसमें आपको लिखना होता है किस काम के लिए, तो शुल्क माफ़ी हेतु। तो यहाँ लिख देंगे कि शुल्क माफ़ी हेतु, ठीक है, ठीक है, शुल्क माफ़ी हेतु। अब इसके बाद से एक लाइन छोड़ देंगे और यहाँ पर हम लिखेंगे एकदम से सब ये सारा चीज़ एकदम लाइनें में होना चाहिए, ठीक है, महोदय, महोदय, और यहाँ पर कॉमा लगा देंगे, ठीक। अब यहाँ से हम शुरू कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ से क्या करेंगे, ये लिख देंगे कि महोदय सबने निवेदन है, सबने निवेदन है कि मैं आपके विद्यालय, अब यहाँ से जब लिखेंगे, ठीक है, यहाँ से ये हमने स्पेस छोड़ा है, अब जब फिर से दूसरी लाइन से यूज स्टार्ट करेंगे, ठीक है, तब हम यहाँ से लिखेंगे महोदय के से एकदम जस्ट नीचे आपके विद्यालय, विद्यालय के विद्यालय का कक्षा दसवीं, अगर आप नौ में तो नौवीं लिख लीजिए, कक्षा दसवीं का छात्र हूँ, ये आपको इतना लिख देना है, बस हो गया इतना चीज़। अब इसके बाद से क्या लिखना है, इतना आपने बता दिया। अब इसके बाद से लिखना है कि आपके यहाँ, आपके यहाँ हम तीन भाई बहन पढ़ते हैं। अब इसके बाद से लिखेंगे और महंगाई, महंगाई का अधिक होने के कारण, महंगाई अधिक होने के कारण, ठीक है, महंगाई का अधिक होने के कारण हमारा जीवन यापन यापन बहुत मुश्किल मुश्किल हो रहा है, हो रहा है, मुश्किल हो रहा है, ठीक है। इसलिए यहाँ लिखेंगे, इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप मेरा शुल्क माफ़ करने का का कष्ट करें कष्ट करें, ठीक है। आपकी अति महान कृपा होगी, लास्ट में लिखना है, आपकी अति महान कृपा होगी, ठीक। उसके बाद से आपको लिख देना है यहाँ पर लास्ट में कि आपका आज्ञाकारी आज्ञाकारी, अगर लड़की हैं तो लिखेंगे शिष्या, ठीक है, लड़के हैं तो लिखेंगे शिष्य शिष्य, ठीक है, लड़की हैं तो लिखेंगे शिष्या शिष्या। यहाँ पर आपको नाम डाल देना है, नाम, अपना नाम भी डाल सकते हैं, ठीक है, या फिर आप एक्स वाई जेड भी डाल सकते हैं, कोनो दिक्कत नहीं, ठीक है। रोल नंबर, रोल नंबर, तो यहाँ पर आप कुछ भी डाल सकते हैं, जीरो दो हम डाल दे रहे हैं, ठीक है। अच्छा, ठीक, कक्षा रोल नंबर से पहले डालिएगा और बेहतर रहेगा, ठीक है, कक्षा दसवीं। उसके बाद से चाहे तो यहाँ पर दिनांक भी डाल सकते हैं, ठीक है, दिनांक में दिनांक में कुछ भी डाल सकते हैं, जीरो दो जीरो छः और दो हज़ार, बस इस तरीके से कर दीजिए, ख़त्म, ठीक है। बस इतना ही आपको लिखना होता है, ठीक है। और एक चीज़ जो सबसे इम्पोर्टेंट है कि ये वाला जो हमने बीच में ये कहानी लिखा है, ठीक है, ज़रूरी नहीं कि एकदम से सेम टू सेम हम रट के जाएं और यही वाला एकदम से छाप के आएँ, ऐसा नहीं है, ठीक है। आपको ये जो बीच वाली कहानी है, इस बीच में आपको उस चीज़ से रिलेटेड, ठीक है, फीस माफ़ी से रिलेटेड आप कुछ भी लिख सकते हैं। ये हमने जितना भी छोटा हो सकता था वो हमने यहाँ पर करके और आपको बता दिए, ठीक है। अब इससे छोटा अगर आप लिखते हैं तो फिर आपको नंबर बहुत कम मिलने वाला है, ठीक है। जितना छोटा हो सकता था वो हमने आपको बता दिया है, ठीक। तो ये हमारा हो गया था ऑफिशियल, ठीक है। औपचारिक जो पत्र लिखा जाता है वो इसी तरीके से लिखा जाता है, ठीक है। अब जब अनौपचारिक जो पत्र है उसको कैसे लिखते हैं, अब देखिए हम लोग जानते हैं कि अनौपचारिक पत्र किस तरीके से लिखते हैं, ठीक है।
तो उसको देखिए।
अब मित्र दोस्त व्यवहारिक अगर लिखना है तो वो पत्र किस तरीके से लिखा जाता है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है कि जिस राज्य में आप रहते हैं उसका यहाँ पर नाम डाल देना है, ठीक है। तो हम डाल दे रहे हैं उत्तर प्रदेश, ठीक है। और उत्तर प्रदेश के किस जिला से आप रहते हैं तो यहाँ पर डाल देंगे बहराइच, ठीक है। आप कुछ डाल सकते हैं, कोनो समस्या नहीं है, ठीक है। कोई चेक करने नहीं जाएगा कि ये सही है कि गलत है, ठीक। उसके बाद से दिनांक डाल देना है, दिनांक, दिनांक में आप कुछ डाल सकते हैं, जीरो दो और जीरो नौ दो हज़ार, और ऐसे काट दीजिए, ख़त्म, ठीक। उसके बाद से एक लाइन छोड़ करके और यहाँ पर लिख देना है प्रिय मित्र, ठीक है, प्रिय मित्र। यहाँ पर नाम डाल सकते हैं, ठीक है, और ना भी डालिए, ठीक है, जो मन करे वो करिए, कोनो दिक्कत नहीं है, ठीक। और उसके बाद से अगले लाइन से लिखेंगे नमस्कार, नमस्कार, ठीक है, नमस्कार आसान रहता है, ठीक है। उसके बाद से आपको शुरू हो जाना है, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, किस पर लिखना है, तो अपने विशेष रुचि का उल्लेख करते हुए अपने मित्र को एक पत्र लिखना है, ठीक है। विशेष रुचि का मतलब आपके अंदर कोई एक टैलेंट है, ठीक है, जिस पर आप काम करना चाहते हैं, ठीक है, तो वो उस चीज़ के बारे में आप यहाँ पर लिख सकते हैं।
तो यहाँ पर हम लिखेंगे कि आज बहुत दिनों बाद बाद यह पत्र लिख रहा हूँ।
तो इतना हो गया। इसके बाद से आप लिखेंगे कि यह पत्र लिखते समय, यह पत्र लिखते समय बहुत खुशी हो रही है, बहुत खुशी हो रही है। उम्मीद करता हूँ या फिर आशा है, आशा है कि तुम भी अपने जीवन में, अपने जीवन प्रसन्न, जीवन में स्वस्थ और प्रसन्न हो गए, ठीक है। ये आपको अपने बारे में और दोस्त के बारे में यहाँ पर दो तीन लाइन लिखना है सबसे पहले, ठीक है। तो अपने जीवन में प्रसन्न, प्रसन्न और हो गए, ये इतना हो गया, ठीक है। अब इसके बाद से शुरू हो जाना है अपने रुचि के बारे में उल्लेख करने के लिए, ठीक है। तो आपको जिस खेल में इंटरेस्टेड है, ठीक है, खेल में या फिर जिस चीज़ में आपके अंदर टैलेंट है उस पर, उसके बेस पर आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो जैसे हम मान लेते हैं कि हम क्रिकेट पर लिख दे रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे कि तुम जानते हो, जानते हो कि मुझे बचपन से ही ही क्रिकेट खेलने का क्रिकेट खेलने का शौक है। शौक है, ठीक है। या फिर आपको ये ऐसे भी लिख सकते हैं कि क्रिकेट खेलना मुझे बचपन से ही क्रिकेट खेलना बहुत पसंद है, ठीक है, ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक। तो अब इसके बाद से और मैं क्रिकेट की दुनिया में, क्रिकेट के दुनिया में सचिन सचिन तेंदुलकर तेंदुलकर जैसा एक महान क्रिकेटर क्रिकेटर बनना चाहता हूँ, ठीक है, इतना हो गया। उसके बाद से आपको क्या लिख देना है, उसके बाद से आपको लिखना है क्रिकेट क्रिकेट, अब आपको थोड़ा सा दोस्त के बारे में भी लिखना है, ठीक है। क्रिकेट खेलने का शौक तो तुम्हें भी था, तुम्हें भी था, ठीक है, लेकिन लेकिन तुम इंजीनियर बनना चाहते थे, इंजीनियर बनना चाहते थे, ठीक है। उसके बाद से आपको लिख देना है कि मैं भगवान से भगवान से प्रार्थना करता हूँ, प्रार्थना करता हूँ कि तुम्हारा जो भी सपना है जल्द पूरा हो, जो भी सपना है जल्द पूरा हो, बस इतना हो गया, ठीक है। उसके बाद से यहाँ पर लिख देंगे कि तुम्हारा तुम्हारा प्रिय मित्र प्रिय मित्र, ठीक है, यहाँ नाम डाल देंगे, नाम एक्स वाई एक्स वाई जेड, ठीक है, कुछ भी आप लिख सकते हैं, बस यही आपको इतना लिखना है, ठीक है। अब ये वाली जो कहानी हमने बीच में लिख रखा है, ठीक है, तो ये वाला जो कहानी है ये हमने अपने तरफ से लिखा है, ठीक है। तो आपको यही चीज़ इसमें ध्यान में रखना है कि आपको सबसे पहले ये वाला चीज़ पढ़ना है आपको क्वेश्चन पेपर से कि किस चीज़ के बारे में लिखना है, ठीक है। तो सबसे पहले ये चीज़ पढ़ना है, उसके बाद से ये वाला जो स्टेप्स हैं, ठीक है, इन सभी को आपको एकदम से ध्यान में रखना है कि इस तरीके से ही लिखा जाता है। ये लिखने के बाद से ये वाली जो कहानी है आप अपने हिसाब से लिख सकते हैं, ठीक है। तो एक बार क्या करिएगा कि पढ़ लीजिएगा, ठीक है, कि किस तरीके से क्या-क्या चीज़ हम लिख सकते हैं, तो इस तरीके से, ठीक है। तो ये आज जब आप लिख देंगे उसके बाद से लास्ट में आपको ये वाला लिख देना है, बस इतना ही आपको लिखना है और आपका चार नंबर एकदम से कंफर्म हो जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद है दोस्तों कि ये आपको दोनों चीज़ आपको लिखना पता हो गया होगा कि औपचारिक पत्र कैसे लिखते हैं और अनौपचारिक पत्र कैसे लिखते हैं, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम लोग और भी किसी नए टॉपिक पर बात करेंगे। तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा ताकि अगला जब वीडियो आए तो उसका नोटिफिकेशन आपको इजीली मिल जाए।